नमस्कार, आप सभी का स्वागत है RED INDIA के इस खास शो में, जहां पर मैं नेहा परिहार लेकर आती हूं आप सबके लिए कुछ नया, कुछ हटके, कुछ अजीब और कुछ अनसुलझा रहस्य। तो आज के शो की शुरुआत करते हुए आपको बताते हैं कि अभी हाल ही में एक मूवी का पोस्टर रिलीज हुआ है जो कि विवादों में घिर गया है। अक्सर बॉलीवुड में कई ऐसी फिल्में बनती हैं जिनके बाद विवाद शुरू हो जाते हैं, क्योंकि इन फिल्मों में जो मुद्दे हैं वो कहीं ना कहीं विवादों का कारण बन जाते हैं। आज हम एक ऐसी ही फिल्म के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे लेकर विवाद खड़ा हुआ है। इस फिल्म का सब्जेक्ट मुस्लिम समुदाय के बीच जनसंख्या विस्फोट से जुड़ा हुआ है, जहां पर इस पोस्टर पर एक लाइन भी लिखी हुई है, जल्द ही चीन को भी पीछे छोड़ देगा भारत। इस फिल्म को लेकर काफी विवादों का सामना करना पड़ रहा है और लोग सोशल मीडिया पर नाराजगी जाहिर कर रहे हैं। साथ ही ये फिल्म बनाने के पीछे की मंशा पर सवाल उठा रहे हैं, जबकि इस फिल्म को लेकर मेकर्स का कहना है कि देश में लगातार बढ़ती आबादी लंबे समय से गंभीर मुद्दा रही है। स्वास्थ्य संगठन की एक रिपोर्ट में भी ऐसा दावा किया गया है कि कुछ सालों बाद भारत चीन को भी आबादी के मामले में पीछे छोड़ देगा। इसको ध्यान में रखते हुए हम दो हमारे बारह नाम इस फिल्म का रखा गया। इस पोस्टर पर विवाद शुरू हो गया है। पोस्टर में एक विशेष समुदाय को दिखाते हुए ये इशारा देने की कोशिश की गई है कि देश की आबादी बढ़ने में इस विशेष समुदाय का विशेष हाथ है। आपको बता दें, ये फिल्म कंट्रोवर्शियल सब्जेक्ट बन गई है। इसको लेकर अन्नू कपूर ने एक मैसेज जारी करके महाराष्ट्र पुलिस और गृह मंत्रालय से सुरक्षा की मांग की है। आपको बता दें, कुछ कलाकारों को कुछ दिन से अज्ञात लोगों के द्वारा मौत और बलात्कार जैसी धमकियां दी जा रही हैं। इसके बाद कुछ कलाकारों ने मुंबई की वर्सोवा पुलिस स्टेशन में शिकायत भी दर्ज कराई। कलाकारों को सोशल मीडिया के माध्यम से, फोन के माध्यम से धमकियां दी जा रही हैं। ये फिल्म 7 जून को दुनिया भर के सिनेमाघर में रिलीज होने वाली है। साथ ही फिल्म को लेकर कहा जा रहा है कि पहले इसका नाम हम दो हमारे बारह था, अब सेंसर बोर्ड के कहने पर इस फिल्म का नाम बदलकर हमारे बारह कर दिया गया है। अभी तो इस फिल्म का आर्टिफिशियल ट्रेलर रिलीज हुआ है, तब कलाकारों को, मेकर्स को इस तरह की धमकियां मिलना शुरू हो गई हैं। जब ये फिल्म रिलीज हो जाएगी तो क्या होगा, ये देखने वाली बात होगी। इस फिल्म में कट्टरपंथी महिलाओं के प्रभाव में आकर मुस्लिम महिलाओं पर जो अत्याचार होता है, उनकी क्या स्थिति होती है, इस फिल्म के द्वारा दर्शाया गया है। ये फिल्म अपने एक अलग ही कंटेंट के लिए चर्चा में बन गई है। इस फिल्म की कहानी की बात करें तो इस फिल्म का नायक एक सच्चा मुसलमान है और अपनी धार्मिक आस्थाओं से जुड़ा हुआ है। उसे जिंदगी में ऐसा अवसर ही नहीं मिला कि जिसमें वो धर्म गुरुओं के आगे इस्लाम की प्रगतिशील परंपराओं को जान सके, उन्हें अपना सके, उन्हें समझ सके। इसलिए ये फिल्म का खलनायक तो बिल्कुल नहीं है। और इसके बाद इस मूर्ख की वजह से उसकी बीवी ने जब 12 बच्चों को जन्म दिया और 12वें बच्चे को जन्म के दौरान उसकी बीवी की मौत हो जाती है और वो फिर जाकर विलाप करता है, तो उसकी बीवी की आवाज़ आती है कि मैं तो मरकर आज़ाद हो गई और कई औरतों को दर्द की कैद में छोड़ गई। अब आगे आपको इस फिल्म में और क्या-क्या देखने को मिलेगा ये तो आपको सिनेमा घर में जाके ही पता लगेगा। आप इस फिल्म के नाम को लेकर और इस फिल्म की कहानी को लेकर क्या सोचते हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और देखते रहिएगा RED INDIA 24।